हो। साथियों, आज जिस प्रकार दुनिया में, भारत में नई Technology का प्रसार हो रहा है, उससे हर क्षेत्र में नई संभावनाएं पैदा हो रही है। आज हम बिना ब्रांच के बैंक, बिना शोरूम के रिटेल बिजनेस, बिना डाइनिंग हॉल के क्लाउड किचन, ऐसे अनेक प्रयोगों को रोजमर्रा की जिंदगी में देख रहे हैं। ऐसे में ये भी संभव है कि भविष्य की यूनिवर्सिटी पूरी तरह से वर्चुअल हो और दुनिया भर से students और फैकल्टीज किसी भी यूनिवर्सिटी का हिस्सा बन सके। इस प्रकार की ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हमारे पास एक जरूरी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क होना बहुत जरूरी है। नई नेशनल Education पॉलिसी के माध्यम से लगातार उसकी कोशिश की जा रही है। इस पॉलिसी में Technology के ज्यादा से ज्यादा उपयोग, मल्टी डिसिप्लिनरी Education और फ्लेक्सिबिलिटी को प्रोत्साहित किया जा रहा है। नई नेशनल Education पॉलिसी डाटा और डाटा एनालिटिक्स के लिए हमारे Education सिस्टम को तैयार करने पर बल देती है। डाटा एनालिटिक्स की मदद से एडमिशन से लेकर टीचिंग और इवैल्यूएशन तक पूरी प्रक्रिया बहुत बेहतर हो जाएगी। मुझे विश्वास है कि Tezpur University national Education policy के इन लक्ष्यों को सिद्ध करने में अहम भूमिका निभाएगी। मुझे Tezpur University के ट्रैक रिकॉर्ड और उसके सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है और मैं अपने स्टूडेंट साथियों को ये बात विशेष तौर पर कहूंगा कि जब आपकी फॉर्मल Education पूरी होती है तो आप सिर्फ अपने फ्यूचर के लिए नहीं बल्कि राष्ट्र के फ्यूचर के लिए काम करते हैं। आप बस एक बात याद रखें, अगर आपका पर्पज ऊंचा है तो आपको जीवन के उतार चढ़ाव से उतना असर नहीं पड़ेगा। आपके जीवन के आने वाले 25-26 साल आपके कैरियर के साथ-साथ देश के भाग्य को भी तय करने वाले हैं। मुझे विश्वास है कि आप सभी देश को नई ऊंचाई पर पहुंचाएंगे।